एन नाम वाने 2024 बड़ी कुश खबरी आज 이제 हम आपको एन अक्षर से शुरू होने वाले नाम वाने लोगों का स्वहाओ और साल 2024 में हलो प्रेंट्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुस्खे में सबसे बहले बात करेंगे एन से नाम वाले लोगों के स्वहाओ के बारे में एनक्चर से नाम वाले लोग दिखने में बेहर शांत लेकिन अंदर ये अंदर बहुत सोच विचार वाले होते हैं ये काम को उची तरीके से करना पसंद करने वाले और इस पश्ट बोलने वाले होते हैं अगर इन्हें किसी की बात पसंद ना आए तो ये मूँ पर बोल देते हैं और दिल में उस बात को नहीं रखते एंसे नाम वाले लोग मन मौजी सुभाव के भी होते हैं ने दिखावा बिल्कुल भी पसंद नहीं होता ये जिस छेतर में कदम बढ़ा दे उसी में सफलता मिलती है अपनी फैमिली की और इनका काफी अधिक जुकाव होता है हर रिष्टे को ये बड़े ही प्रेम से निभाते हैं प्यार में इनका सुभाव काफी लविंग और केरिंग होता है ये प्रेम में काफ़े विश्वास करने वाले होते हैं ये जिनें भी पसंद करते हैं उनके बेहत करीब हो जाते हैं एक बार प्यार में पढ़ जाने के बाद ये अपने पार्टनर की भावनाओं का खुब आदर करते हैं अपने रिष्टे को लेकर ये बेहत समर पे और इमानदार होते हैं अब बात करते हैं एंसे नाम वाले लोगों की सिक्षा के बारे में राशिकल अनुसार सिक्षा के छेतर की अगर बात करें तो इस साल आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत होगी यदि आप पढ़ाई में अच्छी सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो अपनी दिन्चरिया में सुधार करें और पढ़ाई पर अधिक समय दें ज्यादा एफ़र्ट्स और इकागरता से आपके सबी सपने पूरे होंगे अगर कोई जातक प्रेतियों की परिक्षा में हिस्सा लेना चाहता है तो इस साल तो साल की सुरुवात का समय इसके लिए सबसे उक्तम है उच्छे सिक्षा के शेतर में कदम रखने वाले जातकों के लिए साल के मद्दी का आखरी भाग खास होगा इस दोरान आपको उच्छे सिक्षा के शेतर में काम्यावी मिलने की संभावना है इस वर्स आपको ये बात कांट बातनी होगी कि बिना योजना के सफलता की प्राक्ति नहीं होती है अब बात करते हैं एन से नाम वाले लोगों की नौकरी वेफसाई के बारे में राशी पल अनुसार ये वर्स करियर के लिहाद से आपके लिए काफी चुनाती पूर्ण रहेगा इस वर्स आपकी मेहनत के प्रबल योग हैं इसलिए बहतर होगा कि इस साल आलस दिखाने की ना सोचें कारशेतर में कड़ी मेहनत आपको सफलता की और अग्रसर करेगी अगर आप कोई नया काम करने की सोच रहे हैं तो बहुत ही सोच समझ कर कदम आगे बढ़ाएं अन्यथा नुकसान भी हो सकता है चोटे कारुबारियों और व्यापारिवर के लिए बर सामानी से बहतर की ओर रहेगा शेयर बाजार में इन्वेस्ट करने वाले जातकों को सोच समझ कर ही इन्वेस्ट करना चाहिए साल के मध्यभाग आप कोई नया काम शुरू कर सकते हैं जिसमें आपको सफलता मिलेगी नौकरी पेशा लोगों के साना अंतरण के योग मी बनते नजर आ रहे हैं अब बात करते हैं एन्से नाम वाले लोगों के प्रेम विवा के बारे में सिंगल जातकों के लिए कोई बड़ी खुश खबरी लेकर आ सकता है विवायोगी हो चले जातकों के लिए विवा के अच्छे प्रसाव मिलने की उमीद है विवायिक जातकों के लिए भी नवर शांदार रहेगा प्रेमी संग रिष्टा मजबूती के साथ आगे बढ़ेगा लव पार्टनर के साथ आपको समय कांत में बिताएंगे और अपने जीवन से जुड़े कुछ हैं मुद्धों के बारे में बात करेंगे दामपते जीवन में एक दूसरे के प्रती प्यार और रिस्वास बढ़ेगा इस वर्स आप यदि कोई नयाकारी करना चाहते हैं तो आपको साथी का सयोग मिलेगा शादी के चुक जातकों को शादी के प्रस्ताव मिलने से घर में खुशी का माहौल रहेगा अब बात करते हैं एंसे नाम वाले लोगों के पारिवारिक जीवन के बारे में राशिवल अनुसर पारिवारिक दृष्टी से ये समय आपके अनुकूल रहेगा घर में महवानों और रिष्टेदारों के आने से घर का माहौल का अच्छा और सुकत बना रहेगा ये वो समय होगा जब आप जिन्दगी का खुल कर मज़ा लेंगे और परिवार के साथ प्यार भरे लम्हों को खुल कर जीएंगे इस साल माता पिता के स्वास्त का विशेज दिहान रखें घर में चोटे भाई बहन के साथ आपके रिष्टे अनुकूल बने रहेंगे सदर्स्यों का आपके प्रती व्यभार सकारात्मक रहेगा जो आपको जीवन में आगे बढ़ने की प्रेणा देगा परिवार के किसी भी सदर्सी से पैतरुक संपर्ती का लाब भी आपको मिल सकता है ये साल पारिवारी के स्थर पर अच्छे परिणाम लेकर आएगा अब बात करते हैं एंसे नाम वाले लोगों की आर्थिक सिति के बारे में राशी पल अनुसर आर्थिक दुष्टी से ये साल काफी अच्छा जाने वाला है क्योंकि इस वर्स आपको अच्छा धनलाब होने के योग हैं जिससे आपकी आर्थिक सिति बहतर रहेगी अगर आप लंबे समय से धनसंचे करने की सोच रहे हैं साथ या आपका बैंक बैलेंस भी परिपूर्ने रहेगा कए अपसे नामाले लोगों की स्वास्त के बारे में राशी पल अनुसर स्वास्त के लिहाश से वर्स आपको मिश्र grandi परिनाम देगा वैसे तो इस वर्स आपका स्वास्त को लेकर सटर्क रहना होगा इस साल किसी पुरानी बीमारी से भी आपको छुटकारा मिलने के योग हैं इसलिए जितना भी हो सके योग व्यायाम और उचित खानपान को अपनी दिन चर्या में जरूर शामिल करें अगर आपको हमारी द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हो तो आप उपचान उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शियर करना ना भूले